सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएँ आयोजित कर रहे हैं, जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपके हिप जॉइंट बहुत ज़्यादा टाइट हैं? आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स की स्ट्रेचिंग बहुत ज़्यादा कम होती है क्योंकि आप दिन भर बैठकर काम करते हैं, जिसकी वजह से आपके शोल्डर्स ड्रॉप रहते हैं, आपकी बैक हंच रहती है, आपकी लंग्स कैपेसिटी बहुत कम है, शोल्डर्स बहुत ज़्यादा स्टिफ हैं, लोअर बॉडी में स्ट्रेंथ नहीं है, आपका जो ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा थिंक करता है, आप एक जगह अपने कंसंट्रेशन नहीं रख पाते हैं, स्ट्रेस है, एंजाइटी है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे एक ऐसे आसन के अभ्यास के बारे में जिसका अभ्यास आपको इन सारी परेशानियों से दूर कर देगा, जिसका कि नाम है अष्ट चंद्रासन high lunge pose. तो मैं अतुल मिश्रा सिद्धि योगा से आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों, अपने high lunge pose का अभ्यास शुरू करने से पहले हम लोग अपने इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशंस को समझ लेते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको लोअर बॉडी से रिलेटेड कोई इंजरी है, जैसे कि आपको नी से रिलेटेड कोई इंजरी है, आपको एंकल जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, साथ ही साथ आपको हिप जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, या फिर आपको लोअर बैक से रिलेटेड कोई इंजरी है, शोल्डर जॉइंट से रिलेटेड कोई इंजरी है, तो आपको इस आसन का अभ्यास करने से बचना है। साथ ही साथ अगर आपको लो ब्लड प्रेशर या हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है तो आपको अपने डॉक्टर से एडवाइस लेने के बाद ही इस आसन का अभ्यास शुरू करना है। तो दोस्तों चलिए अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपने इस आसन के अभ्यास की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये आसन खड़े होकर करने वाले आसनों की कैटेगरी में आता है, तो आपको इस आसन का अभ्यास खड़े होकर शुरू करना है। खड़े होकर करने वाले जो भी आसन है उन सभी का अभ्यास हम ताड़ासन की पोजीशन से स्टार्ट करते हैं। तो हमें मैट के टॉप पर आकर दोनों हाथों को अपनी बॉडी के साइड से रखकर स्ट्रेट खड़े हो जाना है और हमें आ जाना है ताड़ासन की पोजीशन में। ताड़ासन में आने के बाद हमें अपने दोनों घुटनों को हल्का सा बेंड करना है और अपने लेफ्ट लेग को पीछे की तरफ ले लेंगे। अपने लेफ्ट लेग को पीछे की तरफ लेने के बाद आपको ध्यान रखना है कि अपने पैरों में थोड़ा सा गैप रहेगा, आपके जो टोजेज हैं वो मैट पर रहेंगे, जो आपकी लेफ्ट हील है वो मैट के ऊपर रहेगी और आपका जो फ्रंट लेग है वो बेंड रहेगा। तो आपको अपने फ्रंट लेग को उतना ही बेंड करना है कि आपका राइट नी और राइट एंकल दोनों एक लाइन में रहे। आपको इस तरीके से बहुत ज़्यादा बेंड नहीं करना है, आपको इतना ही बेंड करना है। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आप दोनों हाथों को, उंगलियों को इस तरीके से रखकर आपको ऊपर की तरफ देखना है। अगर आप अपने फ्रंट वाले लेग को बेंड नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपने पैरों के बीच में थोड़ा गैप बढ़ा सकते हैं। ध्यान रहे आपके जो टोजेज हैं वो हील की मैक्सिमम लाइन में रहेंगे, बहुत ज़्यादा आउट इस तरीके से नहीं करना है, इस तरीके से अंदर रखना है आपको। फिंगर्स को रखेंगे, हिप्स को नीचे की तरफ प्रेस करेंगे और ऊपर की तरफ देखेंगे। तो जो हमारा हाई लंज पोज है, अष्ट चंद्रासन है, ये उसकी बिगिनर वेरिएशन है। अगर हो सकता है कुछ लोगों का पेट बहुत ज़्यादा आगे की तरफ बढ़ा हुआ है या फिर उनकी फ्लेक्सिबिलिटी कम है आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स और हिप जॉइंट की, आप अपने हाथों को नीचे नहीं रख पा रहे हैं, तो यहाँ पर आप ब्लॉक लेकर इस तरीके से इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। ध्यान रहे आपका जो बायां पैर है उसका जो घुटना है वो बिल्कुल सीधा रहेगा, आपको उसको इस तरीके से बेंड नहीं करना है। दोनों एल्बो सीधे रहेंगे, फ्रंट लेग बेंड रहेगा। अपने हिप्स को हल्का सा प्रेस करते हुए अपनी चिन को ऊपर की तरफ उठाना है। तो एज अ बिगिनर आप इस तरीके से इस आसन का अभ्यास शुरू कर सकते हैं। जैसे जैसे आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है आप ब्लॉक को नीचे की तरफ करके इस तरीके से भी इस आसन का अभ्यास शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों पहले आप स्टैंडिंग से इस आसन की वेरिएशन में आ सकते हैं और अगर आप चाहें तो डाउन डॉग से भी इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो जैसे कि आपको करना क्या होगा, आपको आ जाना है डाउनवर्ड फेसिंग डॉग में विद ब्लॉक्स। तो आपको ब्लॉक्स को अपने दोनों हाथों के नीचे रखकर आपको पहले आना है डाउनवर्ड फेसिंग डॉग यानी कि अधोमुख श्वानासन में। फिर यहाँ से हम अपने राइट लेग को आगे की तरफ लेके आएंगे दोनों ब्लॉक्स के बीच में और इस तरीके से आगे वाले पैर को बेंड करते हुए हम इस तरीके से भी इस आसन की जो वेरिएशन है इसका अभ्यास हम कर सकते हैं। वापस जाने के लिए पैर को वापस ले आके डाउनवर्ड फेसिंग डॉग, इसी तरीके से हम बाएं पैर से ब्लॉक की हाइट आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, जैसी भी आपको करनी है इस तरीके से। तो दोस्तों ये हुई इस आसन की बिगिनर वेरिएशन, आप इस तरीके से कर सकते हैं। अब हम चलते हैं इस आसन के नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, जब आप यहाँ पर आ जाते हैं आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ने लगती है आपकी लोअर बॉडी की। फिर आपको क्या करना है, आपको जो ब्लॉक्स हैं उसको इस तरीके से दूसरी ब्लॉक को यहाँ पर रखना है और अपनी थाई को, जो आपको पीछे वाली थाई है उसको ब्लॉक पर सपोर्ट कर देंगे इस तरीके से और दोनों हाथों को ऊपर उठाते हुए इस तरीके से आप इस आसन के फाइनल पोज में आ सकते हैं। तो ये जो है इस आसन की सपोर्टेड वेरिएशन है, हमने ब्लॉक के सपोर्ट से अपने बॉडी को ऊपर की तरफ उठा लिया है और ये हम आ गए हैं हाई लंज की पोजीशन में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस आसन के अभ्यास में आपकी जो फ्रंट थाई है उस पर काफ़ी अच्छा प्रेशर पड़ता है, तो आपकी जो फ्रंट थाई है उसकी जो क्वाड्रिसेप्स मसल है वो स्ट्रांग होती है, आपकी जो काफ मसल है स्ट्रांग होती है, एंकल जॉइंट स्ट्रांग होता है, साथ ही साथ आपके हिप मसल्स और हैमस्ट्रिंग मसल्स को बहुत अच्छा स्ट्रेच मिलता है। आपके हिप जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी और मोबिलिटी दोनों ही इस आसन के अभ्यास से बढ़ेंगी और जब आप सपोर्ट के साथ करते हैं तो आपको बैलेंस पर भी ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता। वापस आने के लिए आप धीरे से हाथों को नीचे लेके आएंगे। ओके, उसके बाद हम इसी, इसी वेरिएशन को दूसरे पैर से भी कर सकते हैं। ओके, अब हम क्या करेंगे कि अपने पैर को आगे लेके आएंगे ब्लॉक को हटाकर इस तरीके से। अब इसी तरीके से हम अपने लेफ्ट लेग बाएं पैर को पीछे लेके जाएंगे, ब्लॉक की पोजीशन को रखेंगे इस तरीके से। यहाँ पर आपको एडजस्ट कर लेना है ब्लॉक्स को कि आपकी जो थाई है, जो पीछे वाला लेग है, उसकी जो थाई मसल है वो ब्लॉक के ऊपर आ जाएगी। और धीरे से बैलेंस बनाते हुए दोनों हाथों को ऊपर की तरफ, हाथ की उंगलियां खुली रहेंगी, एल्बोज पूरी तरीके से स्ट्रेट रहेंगी, हल्का सा चिन अप करेंगे। अगर आपको सर्वाइकल की समस्या है तो आपको नेक को बहुत ज़्यादा पुश नहीं करना है इस आसन के अभ्यास में। चेस्ट को बाहर की तरफ खींचना है ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये जो हाई लंज पोज है तो हमें लंग्स को मैक्सिमम हाई करना होता है और इससे आपकी लंग्स कैपेसिटी बढ़ती है। इस आसन के अभ्यास से आपकी रिब्स जो है वो स्ट्रेच होती हैं, आपकी बैक बेंडिंग बढ़ती है, आपकी स्पाइन की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है इस आसन के अभ्यास से। वापस आने के लिए हाथों को नीचे लेके आएंगे और धीरे से ब्लॉक को नीचे रखकर अपने दोनों पैरों को मिला लेंगे और स्टैंडिंग में आ जाएंगे। तो इस आसन की इस वेरिएशन का अभ्यास भी आप चाहें तो डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से कर सकते हैं, आप चाहें तो मैट के टॉप पर आकर भी कर सकते हैं। अब हम चलते हैं इस आसन की फाइनल पोज की तरफ। तो सबसे पहले ब्लॉक्स को साइड से रख देंगे। ओके, अब हम इसकी फाइनल पोज की जो वेरिएशन है वो हम डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से करेंगे। तो हमें आ जाना है डाउनवर्ड फेसिंग डॉग में। अब डाउनवर्ड फेसिंग डॉग से हम अपने राइट लेग यानी कि दाएं पैर को आगे लेके आएंगे दोनों हाथों के बीच में इस तरीके से फिंगर्स पर, फिर बैलेंस बनाते हुए और श्वास भरते हुए आगे वाले पैर को बेंड करते हुए दोनों हाथों को ऊपर की तरफ उठाएंगे। बैक जो हील है उसको ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर की तरफ उठाना है, ध्यान रहे इस तरीके से नहीं रखना है। आपकी जो पीछे वाली एड़ी है उसको ऊपर की तरफ उठाएंगे, आगे वाले पैर को बेंड करेंगे, फिंगर्स को ओपन करेंगे, ब्रीथिंग को कंट्रोल करेंगे, हल्का सा बैक बेंड चेस्ट आउट करते हुए हल्की सी चिन अप। तो यह आसन आपकी शोल्डर्स की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, अपर बैक और लोअर बैक की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, हिप जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, लोअर बॉडी की स्ट्रेंथ बढ़ाता है। ये आसन काफ़ी सारे बेनिफिट आपको मिलेंगे और साथ ही साथ इस आसन के अभ्यास में हम लोग बैलेंसिंग भी करते हैं। तो जब हम लोग बैलेंसिंग करते हैं उससे हमारा नर्वस सिस्टम और अच्छे से काम करने लगता है और हमारा सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम दोनों ही अच्छे तरीके से अपनी फंक्शनिंग करने लगते हैं, हमारा कंसंट्रेशन बढ़ता है। और आपको अगर स्ट्रेस है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, तो इस आसन के अभ्यास से धीरे-धीरे आप इन सारी चीज़ों से बाहर निकलने लगते हैं। वापस जाने के लिए दोस्तों हमें इस आसन के अभ्यास से श्वास छोड़ते हुए हाथ नीचे लाएंगे और अपने राइट लेग को पीछे लेके जाएंगे, पैरों को आगे लेके आएंगे। तो जिस तरीके से हमने राइट लेग से किया है उसी तरीके से हमें इस आसन का अभ्यास लेफ्ट लेग से भी करना है। दोनों पैरों से हम इस आसन का अभ्यास करते हैं। जो हमारा पैर आगे रहता है उसकी स्ट्रेंथनिंग बढ़ती है, जो पैर पीछे रहता है उसकी भी स्ट्रेंथनिंग बढ़ती है। और ये आसन आपके पोस्चर में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाता है। जो लोग बैठकर बहुत ज़्यादा काम करते हैं उसकी वजह से उनके शोल्डर ड्रॉप हो जाते हैं, बैक हंच हो जाती है, लोअर बॉडी की स्ट्रेंथ कम हो जाती है। वो लोग इस आसन का अभ्यास जरूर करें, इससे उनको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। दूसरी चीज़, आप चाहें तो इस आसन का अभ्यास वॉल के सपोर्ट से भी कर सकते हैं। तो इस आसन का अभ्यास मैं आपको वॉल के सपोर्ट से भी करके दिखा देता हूं। तो हम लोग देखते हैं कि वॉल सपोर्ट से कैसे करना है। आपको अपने राइट लेग को पीछे लेके जाना है, हील को वॉल से टच कर देंगे, टोजेस नीचे रहेंगे। दोनों पैरों में अच्छा सा गैप बना लीजिए इस तरीके से, ओके। और आपकी जो बैक हील है वो वॉल को सपोर्ट करेगी और आप दोनों हाथों को इस तरीके से ऊपर उठा लेंगे। तो आपका जो पीछे वाला पैर है वो वॉल को सपोर्ट करता है, जिसकी वजह से आपको बैलेंसिंग में दिक्कत नहीं आती है। और जो लोग हील को ऊपर नहीं उठा पाते हैं वो इस तरीके से अपनी हील को ऊपर उठाकर भी इस आसन का अभ्यास बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। आप चाहें तो हाथों को कमर पर भी रख सकते हैं। अगर आपको शोल्डर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपको सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, नेक में पेन है, तो आप इस आसन का अभ्यास दोनों हाथों को कमर पर रखकर इस तरीके से भी कर सकते हैं। पैर को वापस लेके आएंगे। तो दोस्तों, ये हमने आपको इस आसन की जो भी वेरिएशंस हो सकती हैं बिगिनर्स के लिए बताई और किस तरीके से आप बिगिनर वेरिएशन को करके फाइनल पोज तक पहुंच सकते हैं, ये भी हमने आपको यहाँ पर बताया है। इस आसन का अभ्यास शुरुआत में आप इसके दो से तीन राउंड कर सकते हैं। हर राउंड में आप इस आसन में बीस से तीस सेकंड तक रुक सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि इस जानकारी के साथ आप इस आसन का अभ्यास अच्छे से कर पाएंगे और इस आसन के ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आप लोग ले पाएंगे। तो आप करिए इस आसन का अभ्यास। हम जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।